हेलो नमस्कार, मैं सतपाल पांचाल स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल में और आप देख रहे हैं डिजिटल कंप्यूटर इंस्टीट्यूट। आज की इस वीडियो में हम आपको एक्सेल के अंदर Concatenate और & formula के बारे में बताएंगे। ये दोनों ही formula सिमिलर काम करते हैं, मतलब एक जैसा काम करते हैं। यदि आप Concatenate और & formula की डिटेल जानकारी लेना चाहते हो, डिटेल से नॉलेज लेना चाहते हो, तो इस वीडियो को शुरू से लेके आखिरी तक जरूर देखें। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको कुछ एग्जांपल दिखाना चाहूँगा कि Concatenate Formula या & formula से हम क्या-क्या कर सकते हैं। इसके लिए हम थोड़ा सा जूम करके दिखाते हैं आपको। जैसे मेरे पास ये एक टेबल है, यहाँ पर जो यहाँ पर एक नेम लिखा है और यहाँ पर लास्ट नेम लिखे हैं। यदि मेरे पास ये दोनों डाटा अलग-अलग है और मुझे इनको दोनों को कंबाइन करना हो तो हम Concatenate से इसको कंबाइन कर सकते हैं, जैसे हमने यहाँ पर किया हुआ है। लेकिन अगर मुझे इसको कैपिटल लेटर में लेना है तो कैपिटल लेटर में जैसे मैंने लिया हुआ कैसे आएगा, या प्रॉपर लेटर में लेना है तो कैसे आएगा, या मुझे आगे कोई नाम के आगे जैसे मिस्टर श्री या कुछ ऐसे लगाना है तो वो कैसे आएगा। इस वाले डाटा के ऊपर जो मैंने अभी सेलेक्ट किया है, इस वाले डाटा पे मैंने ये सभी formula लगाए हुए हैं। Concatenate का formula है, ये कैसे यूज होता है तो ये जानना है तो वीडियो ज़रूर देखें। और एक एग्जाम्पल और दिखाना चाहूँगा मैं आपको, जो कि सीट नंबर टू पे है मेरे पास, सॉरी थ्री पे है। जैसे कि मेरे पास यहाँ पर एक पूरी टेबल है, जैसे यहाँ पर एक टेबल दी गई है, मुझे इस टेबल को कंबाइन करना है। मतलब जैसे यहाँ पर नेम है, लास्ट नेम है, एड्रेस है, सिटी है, तो इसको मुझे ऐसे कंबाइन करना है। जैसे यहाँ पर देखो कंबाइन होके दिखाया भी हुआ है, नेम के बीच में स्पेस अपने आप आ गया, यहाँ से कोमा अपने आप आ गया। ये कैसे आया हुआ है, ये Concatenate और आप & formula की सहायता से कर सकते हो। तो ये जानना है तो आप वीडियो ज़रूर ध्यान से देखें। अब मैं आपको सभी ये फॉर्मूले जो भी मैंने यहाँ पर लगाए हुए हैं, एंड का लगाया हुआ है या Concatenate का लगाया हुआ है, वो आपको एक सिंपल टेबल पे लगा के दिखाऊंगा। अब वीडियो आप ज़रूर ध्यान से देखें। तो सबसे पहले देखो हमारे पास एक सिंपल डाटा है, जैसे यहाँ पर मैंने नेम लिया हुआ है, यहाँ पर लास्ट नेम लिया हुआ है। अब मुझे इसको कंबाइन करना है, जैसे फुल नेम मैंने यहाँ पर लिख दिया है, मैं चाहता हूँ कि ये कंबाइन हो जाए, मतलब नेम के साथ कुमार अपने आप आ जाए। तो यहाँ पर हम लिखेंगे इजकल टू Concatenate, Concatenate, ठीक है। Concatenate लिखने के बाद स्पेलिंग करेक्ट हो आपकी, शिफ्ट लगा दबा के मतलब ब्रैकेट स्टार्ट करेंगे। जैसे हमने ब्रैकेट स्टार्ट करी, यहाँ पर टेक्स्ट आ गया, मतलब एक टेक्स्ट को आप यहाँ पर सेलेक्ट करोगे। ज़रूरी नहीं है मैं नेम सेलेक्ट कर रहा हूँ, आप पहले, मतलब ज़रूरी नहीं है हमें नेम यानी लास्ट नेम भी आप सेलेक्ट कर सकते हो और नेम भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। सपोज करो कि यहाँ पर मुकेश शर्मा है, मतलब शर्मा पहले आए तो आप शर्मा को पहले सेलेक्ट कर लोगे, या मुकेश बाद में आए तो आप लास्ट में मुकेश को। फिलहाल मैंने अनिल को सेलेक्ट किया, फिर उसके बाद कोमा कोमा लगाना है आपने, और उसके बाद यहाँ पर मैंने कुमार को सेलेक्ट किया और ब्रैकेट क्लोज करके मैंने कर दिया एंटर। लेकिन जैसे मैं एंटर करूँगा डाटा तो कंबाइन हो गया है, लेकिन यहाँ पर स्पेस नहीं आया है। ध्यान से देख पा रहे हो तो स्पेस नहीं आया है। स्पेस लेने के लिए क्या करेंगे, हमें इसके बीच में स्पेस लगाना पड़ेगा। यहाँ पर स्पेस लगाने के लिए जो आपको ये कोमा दिखाई दे रहा है, कोमा के बाद में ध्यान से देखें इन्वर्टेड कोमा आप स्टार्ट करोगे, डबल इन्वर्टेड कोमा आप स्टार्ट करोगे और डबल इन्वर्टेड कोमा के अंदर आपको स्पेस लगाना है, यानी डबल इन्वर्टेड कोमा के अंदर जो भी लगाओगे वो इसके अंदर इंक्लूड हो जाएगा। और यहाँ पर बाद में एक कोमा और लगाना है और एंटर प्रेस कर दोगे तो यहाँ पर अनिल और कुमार के बीच में स्पेस आ जाएगा। अगर मैं इसको ड्रैग करता हूँ तो सभी डाटा ऐसे ही सेपरेट फॉर्म में हमारा प्रेजेंट हो जाएगा। लेकिन ये जो डाटा आया है कंबाइन हो गया है, लेकिन ये अभी स्मॉल लेटर में है या मुझे कैपिटल लेटर में लेना है तो मैं कैसे लूँगा, उसके लिए भी आप ये सेम फार्मूला यूज कर सकते हो। कैसे करेंगे देखते हैं। हम दोबारा लगाएंगे यहाँ पर इक्वल टू, अब लगाते हैं हम अपर। एक फार्मूला होता है अपर जिससे हम कोई भी लेटर को बड़ा कर सकते हैं। आप डायरेक्टली इस सेल का एड्रेस दोगे तो भी आ जाएगा, लेकिन मेरे को ये नहीं लेना, मेरे को इन इस वाले डाटा को यहाँ पर कैपिटल फॉर्म में लेना है। तो ब्रैकेट स्टार्ट करने के बाद आप दोबारा से Concatenate Formula लगाओगे, Concatenate Formula लगाओगे। Concatenate Formula लगाने के बाद ब्रैकेट स्टार्ट करेंगे, वापस से वही टेक्स्ट पूछ रहा है तो हमने इस वाले टेक्स्ट को लिया, कोमा, अब की बार मैं इन्वर्टेड कोमा के अंदर स्पेस पहले ही लगा लेता हूँ, ठीक है, और कोमा लगाना है, उसके बाद डाटा दूसरा सेलेक्ट कर लेना है, उसके बाद ब्रैकेट क्लोज करके हम एंटर करेंगे। जैसे हम एंटर करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमने दो ब्रैकेट क्लोज करनी थी इसलिए हमें ये दो ब्रैकेट क्लोज करने के लिए बोल रहा है। यहाँ पर मैंने एक ही ब्रैकेट क्लोज करी, एक तो अपर की और दूसरा Concatenate की फॉर ब्रैकेट जो हमने यहाँ पर क्लोज करनी थी। कोई बात नहीं, यस करेंगे तो भी हो जाएगा वो। मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा, यहाँ पर डबल ब्रैकेट आ गई होगी। आप ध्यान से देखें, यहाँ पर अनिल और कुमार जो है कैपिटल लेटर के अंदर आ गया, बीच में स्पेस भी आ गया। नीचे इसको ड्रैग करते हैं हम, जैसे हम इसको ड्रैग करेंगे तो सभी डाटा जो है कैपिटल फॉर्म में हमारा प्रेजेंट हो जाएगा, दिखने लग जाएगा। लेकिन मुझे इसको प्रॉपर फॉर्म में लेना है कि भी प्रॉपर आए, जैसे अनिल का ए बड़ा आए, कुमार का के बड़ा आए, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, जैसे ही हमने अपर केस लगाया था ऐसे ही हम प्रॉपर केस भी लगा सकते हैं। उसके लिए भी सेम फार्मूला है, इक्वल टू यहाँ पर लिखेंगे प्रॉपर, Proper bracket start bracket start करने के बाद अब वापस से Concatenate Formula लगाएंगे, Concatenate Formula, ब्रैकेट स्टार्ट। अब वापस से वही फर्स्ट वाले सेल को सिलेक्ट किया, अनिल को, कॉमा, अब की बार वापस से मैं इन्वर्टेड कॉमा के अंदर स्पेस लगा देता हूँ और फिर हम क्या लगाएंगे, यहाँ पर थोड़ा देखें, फिर हम कॉमा लगाएंगे। अब यहाँ से कुमार वाले सेल को सिलेक्ट करेंगे, ब्रैकेट क्लोज करेंगे और अब की बार दो ब्रैकेट क्लोज करेंगे क्योंकि हमने पिछली बार एक ही ब्रैकेट क्लोज करी थी। देखो एक तो प्रॉपर की और दूसरा Concatenate की, दोनों की ब्रैकेट हमने क्लोज कर दी। उसके बाद हमने एंटर प्रेस करना है। जैसे हम एंटर प्रेस करेंगे आप देख पा रहे हो कि अनिल का ए बड़ा है और कुमार का के बड़ा है, यानी ये है प्रॉपर फॉर्म। आप डायरेक्टली अगर आप लेना चाहो कि मेरा सारा डाटा जो है प्रॉपर फॉर्म में आए तो आप ऐसे ले सकते हो। देखो अभी मैं यहाँ पर आपको सिर्फ दो सेल को कंबाइन करके दिखा रहा हूँ, ज़रूरी नहीं है कि आप इसमें दो सेल कंबाइन कर सकते हो, जितने मर्जी सेल हो आपने कोमा लगाना है, उसके बाद जितने मर्जी आप सेल को आपस में कंबाइन कर सकते हो। इसका एग्जाम्पल मैं अभी आपको नेक्स्ट वाली सीट में दिखाऊंगा। उसके बाद एक और है कि यदि मुझे नाम के आगे, जैसे ये नाम है, मुझे यहाँ पर मिस्टर लगाना है, ठीक है, यहाँ पर भाई नाम तो ठीक है आ गया, मुझे यहाँ पर मिस्टर लगाना है। इसको हम दो तीन तरीके से कर सकते हैं, मैं एक आसान तरीके से करा देता हूँ जिसको हम एंड की सहायता से करेंगे। और एंड की सहायता मैं से मैं आगे भी आपको दिखाऊंगा या यहाँ पर भी दिखाना चाहूँ। फॉर एग्जांपल के लिए मैं इस डाटा को डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पर मैंने डाटा डिलीट कर दिया क्योंकि मैं & formula भी समझा रहा हूँ साथ के साथ आपको। मुझे क्या चाहिए कि ये डाटा मतलब जो यहाँ पर अनिल और कुमार कंबाइन करना है, लेकिन & formula की सहायता से करना है। तो & formula की सहायता से हम कैसे करेंगे, तो यहाँ लिखेंगे इक्वल टू और यहाँ पर अनिल और एंड लगाएंगे, शिफ्ट दबा के एंड लगाना है आपने और कुमार को सिलेक्ट कर देना है और एंटर प्रेस कर देना है। तो आप देख पा रहे हो कि अनिल और कुमार आ गया है लेकिन स्पेस नहीं आया है। स्पेस देने के लिए थोड़ी सी टेक्निक आपको यूज करनी पड़ेगी। क्या, यहाँ पर जो एंड लगाया है, ठीक है, एंड के बाद आपने इन्वर्टेड कॉमा लगाना है, ठीक है, इन्वर्टेड कॉमा के अंदर आपने स्पेस लगाना है और यहाँ पर दोबारा एंड लगाना है, ठीक है, ये आप ध्यान से देख लें, इस प्रकार आपने लगाना है और एंटर प्रेस करना है। आप देख पा रहे हो यहाँ पर अनिल के बीच में स्पेस आ गया। दोबारा मैं दिखा रहा हूँ, मैं यहाँ पर दोबारा लगा ही दे रहा हूँ, ठीक है। जैसे मैं मुकु, मुकेश पे लगा रहा हूँ तो मैं लगाऊंगा इक्वल टू, यहाँ पर मैंने मुकेश को सिलेक्ट किया और फिर एंड लगाया, फिर हमने क्या किया, इन्वर्टेड कॉमा के अंदर स्पेस लगाया और फिर एंड लगाया और फिर हमने दूसरे वाले सेल को सिलेक्ट किया और एंटर प्रेस कर दिया, ठीक है। तो आप यहाँ देख पा रहे हो कि स्पेस आ गया है। ठीक इसी प्रकार आप यहाँ भी लगा सकते हो, ठीक है। मैंने इसको ड्रैग किया तो ये सब जगह आ गया, यानी ये अभी अभी जो ये डाटा आया है वो प्रॉपर सॉरी & formula से आया है, Concatenate Formula से नहीं आया। मतलब कॉनकैटिनेट और & formula एक तरह से सिमिलर काम करते हैं। अब मुझे यहाँ पर इस नेम के आगे मैंने नेम तो लिख दिए, लेकिन गलती से मिस्टर लगाना भूल गया। भाई मुझे नेम के आगे मिस्टर लगाना है या मिसिज लगाना है, कुछ भी आपको लगाना चा, लगाना चाहते हो आप, या कोई पर्टिकुलरली और कोई सिंबल लगाना चाहते हो आप लगा सकते हो। तो कैसे, वेरी सिंपल है, ध्यान से देखें। अब मुझे इस वाले डाटा के आगे मिस्टर लगाना है, या इस वाले डाटा के आगे, या इस वाले, या इस वाले, या इस वाले, किसी डाटा के आगे आपको लगाना है तो इक्वल टू यहाँ पर इन्वर्टेड कोमा के अंदर लिखेंगे हम मिस्टर, ठीक है। आप शॉर्ट फॉर्म में जैसा भी आप लिखना चाहते हो आप लिख लेना। डॉट लगाएंगे एक, यहीं पर स्पेस लगाएंगे, यहाँ पर स्पेस लगाना है आपने। स्पेस के बाद आपने इन्वर्टेड कोमा को क्लोज करना है, ठीक है। उसके बाद & formula लगाना है। & formula लगाने के बाद उस वाले सेल को सिलेक्ट कर लेना है जिस वाले डाटा के आगे आपने मिस्टर लगाना है। जैसे मैंने इसके आगे लगाना है या इसके आगे लगाना है। उसके बाद हम इसको एंटर प्रेस करेंगे। जैसे हमने एंटर प्रेस किया, आप देख पा रहे हो कि अनिल के आगे मिस्टर लिखा आ गया। अब हम इसको ड्रैग करते हैं यहाँ नीचे तो सबके आगे मिस्टर लिखा आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर अभी डाटा नहीं था तो इसलिए इसके नीचे नहीं आया। तो आप देख पा रहे हो, यदि आपसे आ, कोई ऐसा डाटा है जिसके आगे आपने कोई सिंबल लगाना है, कोई मिस्टर या श्रीमती या मिसिज कुछ लगाना है, तो आप बड़ी सहायता, बड़ी आसानी से & formula की सहायता से आप लगा सकते हो। तो अभी मैंने आपको कॉनकैटिनेट और & formula की सहायता से दो सेल को जोड़ के दिखाने, दिखाया। अगर मुझे दो से ज़्यादा सेल को जोड़ने की आवश्यकता पड़ती है तो हम क्या करेंगे, तो भी यही तरीका है। फॉर एग्जाम्पल के लिए हमारे पास ये डाटा है, जैसे मैंने इसको जोड़ा हुआ है, तो ये कैसे जुड़ गया है, इसको जोड़ने के लिए हम कॉनकैटिनेट या & formula का यूज करेंगे। कैसे, हम आते हैं अपनी एक ब्लैंक टेबल पे जिस पे मैंने सिर्फ टेबल ली हुई है। यहाँ पर हम जो कंप्लीट लिखा हुआ है यहाँ पर हम अभी आपको ये डाटा लेके दिखाएंगे। कौन से वाला डाटा, ये वाला डाटा। भाई ये वाला डाटा जो है यहाँ पर कंबाइन होके आ जाए, तो इसके लिए हम formula लगाएंगे equal to concatenate, concatenate bracket start, वही फर्स्ट सेल, यहाँ पर थोड़ा जूम आउट करना पड़ेगा मुझे अब, ठीक है, और कोमा, यहाँ पर मैंने कुमार को सेलेक्ट किया, कोमा, यहाँ पर मैंने next cell comma next comma next comma next comma, ठीक है। अब यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि आप कोमा लगाओगे क्योंकि लास्ट सेल और ब्रैकेट क्लोज करके आपने एंटर कर दिया। जैसे आपने एंटर किया तो यहाँ पर डाटा आ गया है, लेकिन जो डाटा आया है, एक मिनट थोड़ा सा हमें जूम करने की आवश्यकता है। जो डाटा आया है वो डाटा कंबाइन होके आ गया है, लेकिन यहाँ पर देखो अनिल कुमार के बीच में कोई स्पेस नहीं है। जूम करके दिखाता हूँ, अनिल कुमार के बीच में कोई स्पेस नहीं है। यहाँ पर रामनगर के बीच में ऑलरेडी स्पेस दिया हुआ था, लेकिन करनाल में, एचआर में, पिन कोड, फ़ोन नंबर सब कुछ कंबाइन हो गया। तो हमें यहाँ पर बीच में स्पेस देना है। अभी मैंने पीछे सिखाया आपको कि स्पेस आप कैसे दोगे, फिर भी दोबारा से बता रहे हैं कि यदि स्पेस की जगह आपको कोई पर्टिकुलर और कोई कोमा या कुछ लगाना हो आप वो भी लगा सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर स्पेस लगाऊंगा और इनके बीच में एक कोमा लगाऊंगा, या आप स्पेस भी लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो। जैसे कॉनकैटिनेट, यहाँ पर हमें बी फोर और सी फोर के बीच में स्पेस चाहिए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इन्वर्टेड कॉमा के अंदर स्पेस लगाएंगे, ठीक है, और ब्रैकेट क्लोज और सॉरी इन्वर्टेड कॉमा क्लोज और यहाँ पर कॉमा दोबारा से लगाएंगे। एक बार इसको देख लेते हैं आया है कि नहीं आया। मैंने एंटर प्रेस किया तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि अनिल के बीच में स्पेस आ गया है। ऐसे मुझे हाउस नंबर या जो भी हमारे डाटा है आगे इन सब में स्पेस लेना है, तो वापस से क्या करेंगे, इन सभी सेल के अंदर हम इन्वर्टेड कॉमा के अंदर स्पेस या पर्टिकुलरली कोई फॉर्मेट लगा देंगे। पहले मैं स्पेस लगा लेता हूँ सब के अंदर, ठीक है। ध्यान रहे जैसे मैं लगा रहा हूँ यहाँ पर कोमा के बाद इन्वर्टेड कोमा लगाना है, इन्वर्टेड कोमा क्लोज करने के बाद आपने फिर वापस से कोमा लगाना है। ध्यान से फिर देखें वापस से, मैंने इन्वर्टेड कोमा लगाया, फिर बीच में स्पेस लगाया और इन्वर्टेड कोमा क्लोज करने के बाद यहाँ पर हमने इन्वर्ट सिंपल कोमा वापस से लगा दिया। यहाँ पर inverted comma space inverted comma close और यहाँ पर कोमा। तो ऐसा आपने सभी सेल के अंदर लगा लेना है। तो हमने ये लगा दिया और ये लगाने के बाद अगर हम एंटर करते हैं तो हमारे सभी सेल के अंदर जो है स्पेस आ जाएगा। अब हम देखते हैं, देखो थोड़ा सेपरेट हो गया है। अब मैं चाहता हूं कि स्पेस की जगह या स्पेस भी हो साथ में कोई कोमा या हाइफन आ जाए जिससे ये सेपरेट दिखे। तो वापस से हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर स्पेस के अंदर हम एक कोमा लगा देंगे साथ में। आप देख पा रहे हो मैं यहाँ पर सिर्फ कोमा लगा रहा हूँ और यही कोमा हमारे डाटा के अंदर भी आ जाएगा।
ये मैंने लगा दिया और उसके बाद हम एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद आप देख पा रहे हो, सॉरी अनिल के बीच में कोमा नहीं देना है, ठीक है। यहाँ से हम कोमा हटा देंगे, यहाँ पर स्पेस ही ठीक रहेगा। एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर देखो अनिल कुमार के बीच में स्पेस है, यहाँ पर कोमा आ गया हर एक टेक्स्ट के आगे, करनाल, एचआर या पिन कोड या फ़ोन नंबर के आगे जो है कोमा आ गया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर ड्रैग कर देंगे इसको तो सभी डाटा जो है ये कंबाइन हो जाएगा। तो अभी आपने देखा कि आपकी कितनी बड़ी भी टेबल हो, आप Concatenate Formula से या & formula से किसी भी सेल को या एक सेल को या दो सेल को या जितने मर्जी सेल हो सबको आप कंबाइन कर सकते हो, वो भी बड़ी आसानी से। अगर आप यहाँ पर & formula लगाना चाहते हो तो आप & formula का भी यूज कर सकते हो। उसके लिए मैं यहाँ पर आपको एक & formula भी लगा के दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पर डिलीट करता हूँ। अब देखते हैं क्या & formula से भी ऐसे ही होगा, बिल्कुल ऐसे ही होगा, बस उसमें हल्का सा फर्क आ जाएगा। क्या उसमें बस एंड लगाना पड़ेगा हमें। तो इक्वल टू हम लगाते हैं फर्स्ट सेल एड्रेस, ठीक है, हमने दिया और हमने एंड लगाया, next and next and next, जितने भी सेल हैं सबको सिलेक्ट करना है और एंड लगाना है, या Concatenate आप यूज कर रहे तो आपने कोमा लगाना है, ठीक है। एंटर करोगे तो ये आपका कंबाइन हो जाएगा। लेकिन वही स्पेस की प्रॉब्लम आ गई वापस से। तो स्पेस की प्रॉब्लम सोल्व करने के लिए मैंने अभी लास्ट मतलब थोड़ा पीछे मैंने बताया कि एंड के बीच में यदि आपने स्पेस देना है तो आप क्या करोगे। तो स्पेस देने के लिए आप ध्यान से देखें, यहाँ पर हम आते हैं, एंड के बाद हमने इन्वर्टेड कॉमा को स्टार्ट करना है, ठीक है, स्पेस लगाना है, इन्वर्टेड कॉमा को क्लोज करना है और फिर क्या करना है, ब्रैकेट सॉरी एंड को अगेन लगा देना है, ठीक है। एक बार एंटर प्रेस करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि अनिल कुमार के बीच में स्पेस आ गया, ठीक है। वही आप हर एक के बीच में एंड लगाओगे या बीच में आपने कोमा लगाना है तो आप ऐसे लगा सकते हो। उसके बाद आप इसको ड्रैग करोगे सबके बीच में वही फॉर्मेट आ जाएगा जो आपने दिया होगा, ठीक है। इनके बीच में अभी मैंने स्पेस नहीं लगाया, ठीक है, आप लगा लेना जैसे मैंने अभी आपको सिखाया Concatenate में सेम वही लगेगा। फॉर एग्जांपल एक और लगा के दिखा देता हूँ। यहाँ पर मुझे एक स्पेस लगाना है, ठीक है, सी फोर और डी फोर के बीच में, इन्वर्टेड कोमा के बीच में अब की बार कोमा लगा लेते हैं हम, ठीक है, और एक स्पेस भी लगा लेते हैं और यहाँ पर कोमा क्लोज कर देते हैं, ठीक है। और सॉरी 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 Concatenate नहीं है, ये & formula है, ठीक है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाती है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि Anil Kumar comma house number आ गया, ठीक है। आप ऐसे ही सबके बीच में लगाओगे और लगाने के बाद आप ड्रैग करोगे।
ठीक है, तो अभी आपने देखा कि मैंने आपको समझाया कि Concatenate Formula का कैसे यूज़ करेंगे या & Formula का कैसे यूज़ करेंगे। यदि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, हो सके तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद।